सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग एक कथा सुनेंगे। कथा बड़ी धार्मिक, मार्मिक तथा आध्यात्मिक है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पे ही कथा समझ में आता है तथा कथा का आनंद भी आता है। तो चलिए कथा को सुनते हैं। यह जो कथा है, यह इस कहानी को आप समझ सकते हैं। यह श्रवण कुमार का है। श्रवण कुमार कौन थे, उनको जानते हैं। श्रवण कुमार जाति से वैश्य थे। इनके माता पिता दोनों आँखों से नहीं देख सकते थे। बड़ी सावधानी और श्रद्धा से ये उनकी सेवा करते थे। अपने माता पिता के प्रत्येक इच्छा को पूरा करने का प्रयत्न करते रहते थे। इनके माता पिता की इच्छा हुई कि तीर्थ यात्रा किया जाए। तब श्रवण कुमार एक कांवर बनाई और उनमें दोनों को बैठाकर कंधे पर उठाए हुए ये यात्रा कराने लगे। ब्राह्मण के लिए तो भिक्षा मांगकर जीविका निर्वाह कर लेने की विधि है, किंतु दूसरे वर्ण के लोग यदि दरिद्र हो और तीर्थ यात्रा कर रहे हो तो बिना मांगे जो कुछ अपने आप कोई दे दे, उसी से जीवन निर्वाह करना चाहिए। लेकिन श्रवण कुमार तो वन से कंदमूल फल ले आया करते थे और उसी से माता पिता तथा अपना भी काम चला लेते थे। दूसरे का दिया हुआ अन्न भी वे नहीं लेते थे। इसी प्रकार यात्रा करते हुए अयोध्या के समीप जंगल में पहुँचे। वहाँ रात्रि के समय माता पिता को प्यास लगी। श्रवण कुमार पानी लेने के लिए अपना तुम्बा लेकर सरयू तट पर गए। जब तक कोई पूरी सावधानी से धर्म की रक्षा करता है, धर्म उसे समस्त विपत्तियों से बचा लेता है। किंतु जब प्रमादवश धर्म की मर्यादा का ध्यान नहीं रखा जाता, तब कोई न कोई भूल अवश्य होती है और उसका परिणाम भी सामने आता है। धर्मशास्त्र की आज्ञा है कि युद्ध को छोड़कर अन्य कहीं भी हाथी को मारना पाप है। दूसरे यह भी मर्यादा है कि बिना पूरा निश्चय किए हुए केवल अनुमान करके कहीं कोई अस्त्र न चलाया जाए। महाराज दशरथ उस समय अकेले ही आखेट के लिए निकले थे। उस दिन या उन दिनों अयोध्या के समीप के वन में जंगली हाथी रहते रहे होंगे।
श्रवण कुमार ने जब पानी में अपना तुम्बा डुबोया, तब उससे जो शब्द हुआ उसे सुनकर महाराज ने समझा कि कोई हाथी जल पी रहा है। उन्होंने शब्दवेधी बाण छोड़ दिया। एक तो केवल अनुमान के आधार पर बाण चलाया गया, दूसरे हाथी समझकर भी बाण नहीं चलाना था, क्योंकि आखेट में हाथी का मारना वर्जित है। बाण जाकर श्रवण कुमार की छाती में लगा और वे चीख मारकर गिर पड़े तथा कराहने लगे। महाराज वह शब्द सुनकर वहाँ पहुँचे तो देखा कि एक वल्कलधारी निर्दोष बालक भूमि पर पड़ा है। उसकी जटाएँ बिखर गई हैं, पात्र का जल गिर गया है और उसका शरीर धूल तथा रक्त से लथपथ हो रहा है। उसने महाराज को देखकर कहा, राजन, मैंने तो आपका कभी कोई अपराध नहीं किया था। आपने मुझे क्यों मारा? मेरे माता पिता दुर्बल तथा आँखों से नहीं देख सकते। उनके लिए मैं यहाँ जल लेने आया था। वे मेरी प्रतीक्षा करते होंगे। उन्हें क्या पता कि मैं यहाँ इस प्रकार पड़ा हूँ। पता लग जाए तो वे चल नहीं सकते। मुझे अपनी मृत्यु का कोई दुख नहीं है, किंतु मुझे अपने माता पिता के लिए बहुत दुख है। आप उन्हें जाकर यह समाचार सुना दे और जल पिलाकर उनकी प्यास शांत करें।
महाराज दशरथ शोक से व्याकुल हो रहे थे। श्रवण ने उन्हें अपने माता पिता का पता तथा वहाँ पहुँचने का मार्ग बताकर आश्वासन दिया, आपको ब्रह्म हत्या नहीं लगेगी। मैं ब्राह्मण नहीं, वैश्य हूँ। पर मुझे बड़ा कष्ट हो रहा है। आप यह अपना बाण मेरी छाती से निकाल दें। बाण निकालकर, यह बाण निकालने पर व्यथा से तड़प कर एवं कांप कर श्रवण ने शरीर छोड़ दिया। अब महाराज दशरथ पश्चाताप करते हुए जल के पात्र को सरयू के जल से भरकर श्रवण के माता पिता के पास पहुँचे। वहाँ पहुंचकर दुख से भरे हुए कंठ से किसी प्रकार उन्होंने अपने अपराध का वर्णन किया। वे दोनों वृद्ध दंपति पुत्र के मरने की बात सुनकर अत्यंत व्याकुल हो गए। उन्होंने रोते रोते महाराज से कहा कि हमें अपने पुत्र के मृत शरीर के पास पहुँचा दो। महाराज दशरथ ने दोनों को कंधे पर उठाकर वहाँ पहुँचाया। उसी समय महाराज ने देखा कि मुनि कुमार श्रवण माता पिता की सेवा के फल से दिव्य रूप धारण करके विमान पर बैठकर स्वर्ग को जा रहे हैं। उन्होंने आश्वासन देते हुए अपने माता पिता से कहा, आप दोनों की सेवा से मैंने यह उत्तम गति प्राप्त की है। आप मेरे लिए शोक न करें। आप लोग भी शीघ्र ही मेरे पास आ जाइएगा। इसके पश्चात उन दोनों ने सूखी लकड़ियाँ एकत्र कराकर उस पर श्रवण का मृतदेह रखवाया। सरयू में स्नान करके अपने पुत्र को जलांजलि दी और फिर उसी चिता में गिरकर शरीर छोड़ दिया। अंतिम समय उन्होंने दुख के वेग में महाराज को शाप दे दिया। जैसे पुत्र के वियोग में हम दोनों मर रहे हैं, वैसे ही तुम्हारा शरीर भी पुत्र के वियोग में ही छूटेगा।
श्रवण के माता पिता भी अपने पुत्र के पुण्य प्रभाव से उत्तम लोक को प्राप्त हुए। इस प्रकार श्रवण ने माता पिता की सेवा करके उस धर्म प्रभाव से अपना तथा माता पिता का उद्धार कर दिया। तो आज के लिए इतना ही। फिर किसी दिन अन्य वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।